हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम energies के बारे में देखेंगे, MASCULINE ENERGY और FEMININE ENERGY. अब ये energies हम सबके अंदर होते हैं और चाहे मेल हो या चाहे फीमेल हो, हम दोनों के अंदर ही मैस्कुलाइन और FEMININE energies होते हैं। मतलब फीमेल के अंदर भी MASCULINE ENERGY भी है और FEMININE ENERGY भी है, और मेल के अंदर भी FEMININE ENERGY भी है और MASCULINE ENERGY भी है। ये हमारा जो right side of the body है वो MASCULINE ENERGY होता है, हमारा जो left side of the body है वो FEMININE ENERGY रूल करता है। जबकि हमारा जो राइट साइड ब्रेन का है, जो हमारा क्रिएटिव साइड होता है ब्रेन का, जो राइट ब्रेन होता है वो फेमिनाइन रूल करता है, और जो लेफ्ट ब्रेन होता है, जो लॉजिकल ब्रेन होता है हमारा, वो MASCULINE ENERGY रूल करता है। जैसे कि सारे लॉज में से एक लॉ होता है लॉ ऑफ पोलैरिटी, कि जो पूरा यूनिवर्स है वो प्लस और माइनस में पोलैरिटी में क्रिएट हुआ है। तो सब के अंदर ये दोनों ही energies प्रेजेंट होते हैं, MASCULINE ENERGY और FEMININE ENERGY. अब जो FEMININE ENERGY होता है वो क्रिएटिव होता है, वो इंट्यूटिव होता है, वो लव को रिप्रेजेंट करता है, जो हमारे अंदर केयरिंग एटीट्यूड रहता है, लोगों के लिए दया भाव रहता है, काइंडनेस रहता है, कंपैशन रहता है, एम्पैथी रहती है। तो ये सारी जो क्वालिटीज़ होती है, जो हमारा क्रिएटिव साइड है, वो सब FEMININE ENERGY रिप्रेजेंट करता है। और हमारे अंदर जो लॉजिकल साइड रहता है और जो फोकस होता है, डिसिसिव लेते हैं, कभी हम डिसीजंस लेने के लिए MASCULINE ENERGY की ज़रूरत पड़ती है, किसी भी चीज़ पे फोकस करने के लिए MASCULINE ENERGY का पार्ट रहता है। जब हम चीज़ों का तर्क वितर्क करके फैसला करते हैं लाइफ में, एनालाइज करते हैं चीज़ों को, ये सारा MASCULINE ENERGY रिप्रेजेंट करता है। तो MASCULINE ENERGY का जो बेस है वो है पावर, स्ट्रेंथ, जो हमारा कॉन्फिडेंस है वो MASCULINE ENERGY, और जो FEMININE ENERGY का बेस है वो है लव। तो MASCULINE ENERGY पावर है और FEMININE ENERGY लव है। जब भी किसी के साथ इंटरेक्शन करते हैं, energies एक्सचेंज होते हैं हमारे, तो हम अपनी मैस्कुलाइन और FEMININE ENERGY से ही अपने सराउंडिंग में जितने भी लोग हैं, लोगों के साथ जब इंटरेक्शन करते हैं तब ये ही energies होती है जो एक दूसरे के साथ एक्सचेंज होती है। और अगर यही energies बैलेंस नहीं है तो फिर बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं लाइफ में। अब योग में भी हमने पढ़ा है कि सुषुम्ना नाड़ी होती है, जो इड़ा है और जो पिंगला है, ये दोनों ही साइड से दो दो चैनल्स है जो मैस्कुलाइन और फेमिनाइन हमारे बॉडी का जो हिस्सा है, ये सुषुम्ना नाड़ी से पास होता है। और फिर जब सुषुम्ना नाड़ी कुंडलिनी शक्ति हमारी ऊपर चढ़ती है, वैसे ही ये दोनों ही चैनल्स को बैलेंस करके जो हमारा आज्ञा चक्र होता है इसमें मैस्कुलाइन और फेमिनाइन यूनाइट होते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं। जो SHIV और SHAKTI है एक दूसरे से मिलते हैं और ये दोनों ENERGIES का बैलेंस होता है। तो बहुत ज़रूरी होता है कि ये दोनों ही ENERGIES हमारे अंदर बैलेंस हो। अब जिनका मैस्कुलाइन साइड बैलेंस नहीं होता है वो बहुत ही वीक विल्ड होते हैं, वो बहुत ही डर डर होता है उनके अंदर हमेशा। लाइफ में हर जगह उनको बहुत डर लगता है, कुछ भी चीज़ फेस नहीं कर पाते हैं, डिसीजंस नहीं ले पाते हैं और उन्हें अपने रिस्क टेकिंग एबिलिटी जो होती है, जब हम लाइफ में रिस्क लेके कुछ नया काम चालू करते हैं या जब कुछ हम रिस्क जिसमें चाहिए रहती है, तो रिस्क टेकिंग एबिलिटी बहुत कम होती है उनके अंदर जिनका मैस्कुलाइन साइड बैलेंस नहीं होता है। और बहुत ज़्यादा इगोइस्टिक होते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको बार बार और बहुत ही डर लगता है ज़्यादा। तो जिनका फेमिनाइन साइड बैलेंस नहीं होता है वो लोग ज़्यादा केयरिंग नहीं होते हैं, वो दूसरों का केयर नहीं कर पाते हैं, उनके अंदर पेशेंस बहुत कम रहता है और कंपैशन, एम्पैथी, ये जो एबिलिटीज़ होते हैं, जब हम दूसरों को देना चाहते हैं, हम दूसरों को हेल्प करते हैं, ये सारे एबिलिटीज़ उनके अंदर कम रहते हैं। दूसरों की फीलिंग्स वो लोग इजीली नहीं समझ पाते हैं। अगर जो फेमिनाइन पार्ट है वो बैलेंस नहीं है तो ये सारी चीज़ें होती है। अब तक हम एक अन इनबैलेंस्ड मैस्कुलाइन ENERGIES में रहते आए थे। अगर हमारी आप सोसाइटी को भी अगर आप देखा जाए तो मैस्कुलाइन को, मेल्स को अक्सर पावरफुल समझा जाता है और फीमेल्स को वीक समझा जाता है। इन दोनों को ही इक्वल नहीं देखा जाता है। और हम हमारा अगर आप एजुकेशन सिस्टम भी देखो तो बहुत ही लॉजिकल और एनालिटिकल है, इनका बच्चों का क्रिएटिव साइड को ज़्यादा सपोर्ट नहीं दिया जाता है। तो हम अक्सर बहुत ही इम्बैलेंस मैस्कुलाइन ENERGIES में अब तक रहते आए थे, क्योंकि अब टाइम चेंज हो रहा है, बहुत ही फेमिनाइन जो फेमिनाइन पावर है जो अब ऊपर आते जा रहा है इन दिनों, तो ये मैस्कुलाइन और फेमिनाइन में एक बैलेंसिंग प्रोसेस हो रहा है। अब अगर हम एट प्रेजेंट सिचुएशन देखें तो दोनों को ही इक्वल समझा जाता है, इक्वल ही नज़र से देखा जाता है और फेमिनाइन का फेमिनाइन पावर अब आगे आते जा रहा है इन दिनों, तो ये बहुत ही अच्छा चीज़ है कि दोनों ही ENERGIES बैलेंस हो रहे हैं। जो ओवरऑल ENERGIES है हमारे अर्थ में जैसे ही वाइब्रेशन ऊपर हो रहा है तो ये दोनों ही ENERGIES का एक बैलेंसिंग प्रोसेस हो रहा है। वैसे ही इंटरनली भी हमें ये दोनों ही ENERGIES को बैलेंस रखना है, तभी भी तभी ही हमारी लाइफ में वो इनर बैलेंस और इनर हार्मनी रहेगा।
तो अगर हमें ये DIVINE MASCULINE और DIVINE FEMININE ये दोनों ही ENERGIES अपने अंदर बैलेंस करने हैं तो हमें इन ENERGIES को समझना बहुत ज़रूरी है। हमें अपने बिहेवियर्स को देखना बहुत ज़रूरी है कि, कि किस तरह से हमारे अंदर कौन सी ENERGIES डोमिनेंट है और कौन सी ENERGIES इम्बैलेंस है जिसके वजह से हमें उसे बैलेंस करने की ज़रूरत है। जो काइंडनेस है, जो केयर है, वो अगर हमें कम है तो हमें फेमिनाइन साइड को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। हम अगर ज़्यादा अपने आप को क्रिएटिव नहीं समझ रहे हैं तो हमें फेमिनाइन पार्ट को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। और अगर हम बहुत ज़्यादा लॉजिकल है और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल सोचते हैं या बहुत ज़्यादा डरे हुए रहते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, तो हमें अपने मैस्कुलिन साइड को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। तो अपने अंदर हमें ये ENERGIES को जानना है और हमें देखना है कि कौन सी ENERGIES है जो इम्बैलेंस है, जिसकी वजह से बाहर सराउंडिंग में सिचुएशंस ऐसे आते हैं, इम्बैलेंस स्टेट हो जाती है और जिसकी वजह से एक लाइफ में हार्मनी नहीं रहती है, संतुलन नहीं रहता है प्रॉपर, जिसके वजह से रिलेशनशिप में भी प्रॉब्लम्स आते हैं। हम लोगों से जब इंटरेक्शन करते हैं तभी भी प्रॉब्लम होता है क्योंकि हमारे ENERGIES लोगों के साथ एक्सचेंज हो रहे हैं। तो एक ओपन माइंडेड एटीट्यूड रखना लाइफ में बहुत ज़रूरी है। हमें अपना वो जो पुराने बिलीफ सिस्टम हम हमने बना कर रखे हैं उन सबको हटाना बहुत ज़रूरी है। हम अब तक एक इम्बैलेंस MASCULINE ENERGIES में रहते आए थे, अब हमें इन ENERGIES को बैलेंस करना है। अब अगर हमें ग्रो करना है, इवॉल्व करना है, अपने कॉन्शियसनेस को रेज करना है, तो हमें इन ENERGIES को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। तब भी हमारे लाइफ में वो हार्मनी बनी रहेगी, तब भी हमारे लाइफ में संतुलन बना रहेगा, बैलेंस बना रहेगा। और हम लाइफ में जब लोगों से इंटरैक्ट करेंगे तो भी एक बैलेंस स्टेट में इंटरैक्ट करेंगे और वो लविंग एटीट्यूड भी रहेगा, वो पावर भी रहेगा, वो स्ट्रेंथ भी रहेगा। दोनों ही मैस्कुलाइन और फेमिनाइन बैलेंस रहेगा हमारे अंदर और लाइफ में वो प्रॉब्लम्स नहीं रहेंगे, पावर स्ट्रगल्स नहीं होगा, हम एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश नहीं करेंगे। दोनों ही ENERGIES एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती है और दोनों ही ज़रूरी होती है। अगर हमें कुछ भी लाइफ में अपने अचीव करना है, अगर हमें अपना लाइफ पर्पस अपना जीना है, अगर हमें अपने ड्रीम्स तक पहुंचना है, अगर हमें रिलेशनशिप में एक हेल्दी रिलेशनशिप्स मेंटेन करना है, अगर हमें लाइफ में कुछ भी अचीव करना है तो बहुत ज़रूरी है इन दोनों ही ENERGIES को हम बैलेंस रखें। तो हमें अपने अंदर देखना है कि हमारी कौन सी ENERGY जो इम्बैलेंस है, हमारा जो FEMININE ENERGY है वो इम्बैलेंस है कि हमारे अंदर जो MASCULINE ENERGY है वो इम्बैलेंस है। अगर MASCULINE ENERGY इम्बैलेंस रहेगी तो हम लाइफ में प्रॉपर एक्शन नहीं ले सकते हैं, अगर हमारा बहुत ज़्यादा FEMININE ENERGIES है हमारे अंदर तो हम सोचते तो रहते हैं, बहुत ही क्रिएटिव रहते हैं, इमेजिन करते हैं, पर प्रॉपरली हम उन, उनको उन सब चीज़ों को अपने लाइफ में मैनिफेस्ट नहीं कर सकते हैं। प्रॉपर एक्शंस लेकर प्रॉपर स्ट्रेंथ नहीं है हमारे अंदर कि हम वो सारी चीज़ों को अपने लाइफ में मैनिफेस्ट करें और रिस्क लेकर वो सारी चीज़ों को पूरा करें। तो अगर बहुत ज़्यादा FEMININE ENERGY हमारे अंदर फ्लो हो रही है तो हमें अपने MASCULINE ENERGY को बैलेंस करना है। और अगर बहुत ज़्यादा MASCULINE ENERGY है, क्योंकि अगर मैस्कुलाइन साइड इम्बैलेंस होता है वो इंसान बहुत जल्दी अपने लाइफ में डिसीजंस ले लेते हैं, एक्शन ले लेते हैं और फिर बाद में उन्हें पछतावा होता है अपने डिसीजंस पर, और बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को सोचने लग जाते हैं, जिसके वजह से वो अपना इंट्यूशन नहीं फॉलो कर पाते हैं और राइट डिसीजंस अपने लाइफ में नहीं ले पाते हैं। तो ऐसे ही हमें अपने लाइफ में देखना है कि हमारा कौन सा साइड है जो बैलेंस नहीं है, जिसके वजह से लाइफ में प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे हैं एट प्रेजेंट, और हमें उनको बैलेंस करने की कोशिश करना है। तो I hope आपको थोड़ी बहुत क्लैरिटी आ गई होगी कि DIVINE FEMININE और DIVINE MASCULINE क्या होता है। जो SHIV और SHAKTI है, ये दोनों ही शक्तियाँ हमारे अंदर है, ये दोनों ही ENERGIES हमारे अंदर है। इन दोनों ही ENERGIES को हमें बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है, और तब भी हमारे लाइफ में वो संतुलन रहेगा, वो इनर बैलेंस रहेगा और वो हार्मनी रहेगी और हम अपने लाइफ में ग्रो हो सकते हैं। Thanks for watching, take care, नमस्ते।